अभी कुछ दिन पहले दिली के लोगों ने मिलके प्रदूशन के खिलाफ एक महा अभियान शुरू किया था युद्ध प्रदूशन के विरुद्ध उसमें आने वाले समय में हम सब मिलके बहुत सारे काम करेंगे इलेक्ट्रिक वहिकल पॉलिसी है उस वो लागू हो रही है ट्री प्लांटेशन है पराली से निपटने का की बात है बहुत सारे हमने काम कहे थे उसी में एक कॉंपोनेंट था ट्री ट्रांस्प्लांटेशन पॉलिसी का आज कैबिनेट की सुबह हमारी मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग में ट्री ट्रांस्प्लांटेशन पॉलिसी पास कर दी गई है दिल्ली में अपने बहुत घने पेड़ें बहुत पुराने पुराने पेड़ें बहुत बड़े बड़े पेड़ें ये आशिरवाद है और दिल्ली पुरानी बहुत पुराना शहर है तो यहां पहले के बहुत सारे पेड़ें हमारी सरकार की कोशिश रहती है दिल्ली वालों की कोशिश रहती है कि कोई भी पेड को किसी तरह का नुकसान नहीं होना चाहिए लेकिन कई बार कोई building बनानी पढती है, कोई विकास कर रहे होता है, सड़क बनानी पढती है अलग-अलग विकास कर रहे हैं कई बार पेड काटने मजबूरी बन जाती है अभी तक policy ये होती थी कि अगर एक पेड़ कटेगा तो उसके बदले में compensatory दस पौधे लगाए जाएंगे अब पेड़ तो था इतना उच्छा 400 साल पुराना 500 साल पुराना प्रकृति ने कितना उसको संजो के इतना बड़ा बनाया था और हम छोटे छोटे पौधे लगा देते हैं दस उससे बात तो नहीं बनती पेड़ वो दस पौधे पता नहीं अब कितने टाइम में बड़े होंगे तो अब आज हमने एक policy pass की है tree transplantation policy दिल्ली पूरे देश में पहला प्रदेश है जहां पे tree transplantation policy पास की गई है इसमें हमने कहा है कि compensatory एक पेड कटेगा तो compensatory दस पौधे तो लगाने ही लगाने हैं उसके addition में उस पेड को काटना नहीं है आज science इतनी तरक्की कर चुकी है कि उस पेड को नीचे से खोद के पूरे के पूरे पेड को खोद के लिफ्ट करके ट्रक में डालके दूसरी जगे आरोपित किया जा सकता है दूसरी जगे उसको लगाया जा सकता है इसको transplantation कहते हैं पेड को काटने की ज़रूरत नहीं है उस पेड को नीचे से उखाड के scientific तरीके से और chemicals वगारा इनकी होते हैं उसका इस्तिमाल करके और ट्रक में डालके और उसको दूसरी जगे पे ले जाया सकता है इसे treat transplantation कहते हैं तो आज policy pass की गए कि कम से कम 80% paid कहीं भी किसी भी project में जो भी project होगा उसमें 80% paid कम से कम transplantation किये जाएंगे और जो paid transplantation किये गए उनका 80% कम से कम जीवित रहने चाहिए हैं ऐसा नहीं कि कर दिये खाना पूरती कर दिये फाइल हैं पूरी हो गई और कम से कम 80% transplant करने हैं और उनका 80% जो है वो जिन्दा रहने ज़रूरी हैं ये agency को जो भी agency हमसे permission लेगी उसको ये ensure करना पड़ेगा अब दिली सरकार ऐसी agencies जो की अच्छा transplantation करती है नेशनल लेवल की agency है उनकी उनका track record अच्छा है उनका experience अच्छा है ऐसी agencies का इक panel बनाएगी और जो भी department केंदर सरकार का अदिली सरकार का कोई भी अन्य department अगर permission लेना चाहता है paid transplantation या काटने की उसको इन panel की हुई tree transplantation agencies में से किसी से भी वो काम करवा सकती है इसकी payment जो है agency की tree transplantation agency की इसकी payment तब की जाएगी जब एक साल के बाद देखा जाएगा कि कितने paid बचे अगर 80% से कम paid बचे तो इसकी payment काट ली जाएगी और अगर 80% से जादा paid बचे तो इसको पूरी payment इस agency को पूरी payment की जाएगी दिली सरकार के तहट एक dedicated tree transplantation cell भी बना रहे हैं और local committees बनाई जाएगी जिसमें सरकारी लोग होंगे लोकल नागरिक होंगे आडव्यों के लोग होंगे इन transplant की होवे पेडों की checking करने के लिए monitoring करने के लिए और बाद में certificate भी देने के लिए कि सही हुआ है एक और बहुत बड़ा निर ने आज production के खिलाफ cabinet ने लिया कि एक smog tower दिली के अंदर लगाया जाएगा ये smog tower दुनिया का दूसरा smog tower होगा पहला smog tower लगा था चाइना में और दूसरा यहाँ पे लगा रहा है दिली में दो smog tower लग रहे हैं एक केंदर सरकार लगा रही है और एक दिली सरकार अब लगाने जा रही है केंदर सरकार आनंद विहार पे लगा रही है दिली सरकार कनौट प्लेस पे लगा रही है ये स्मॉग टावर चाइना वाले स्मॉग टावर की टेकनोलोजी से अलग है चाइना वाली टेकनोलोजी के अंदर वो स्मॉग टावर नीचे से हवा सक करता है और उसको साफ करके हवा को उपर पिंकता है हमारे वाला स्मॉग टावर उपर से हवा को सक करेगा और उस हवा को साफ करके नीचे सवा साफ करके पिंकेगा ताकि लोगों को नीचे साफ हवा मुहया हो तो अपनी तरह की टेकनोलोजी का ये पहला स्मॉक टावर होगा आज इस टावर को लगाने के लिए दिल्ली की हमारी कैबिने आपकी कैबिनेट ने 20 करोड रुपे सेंक्शन कियें और हम उम्मीद करते हैं कि ये 10 महीने के अंदर बनके तयार हो जाएगा इसे हम एक पाइलेट प्रोजेक्ट बोल रहे हैं क्योंकि अगर ये सफल हुआ तो इस किसमें के फिर कई सारे स्मॉक टावर दिल्ली के अंदर लगाए जाएगे बहुत बहुत शुक्त